सपा और कांग्रेस में हुआ सीटों का बंटवारा। यूपी में 17 सीटों पर लड़ेगी कांग्रेस, सपा समेत इंडिया गठबंधन के बाकी दलों को मिली है तिरसठ सीट। नमस्कार, मैं संजय अंबेडकर, आप देख रहे हैं bhimraajdastak चैनल। दरअसल आपको बता दें कि आगामी लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और कांग्रेस गठबंधन का बुधवार को आधिकारिक ऐलान किया गया। कांग्रेस और सपा गठबंधन के तहत कांग्रेस यूपी में 17 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। जानकारी के मुताबिक आपको आगे बता दें कि उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के अध्यक्ष अविनाश पांडे ने कहा कि इंडिया गठबंधन के द्वारा पूरे देश में लोकतंत्र को बचाने के लिए और संविधान का सम्मान सुरक्षित रखने के लिए देश की सभी जिम्मेदार पार्टियों ने जो तय किया है, उसी के अगले कदम के रूप में सपा और कांग्रेस यूपी में सीट के बंटवारे को लेकर जो 80 लोकसभा सीटें हैं, उस पर दोनों दलों के अध्यक्षों के कहने पर एक कमेटी स्थापित की गई है, जिसके जरिए सभी पार्टियों को साथ लाकर बीजेपी का मुकाबला और कैसे उसे हरा सकते हैं उस पर तय किया गया है। आगे आपको बता दें कि उन्होंने कहा कि मुझे खुशी है कि उत्तर प्रदेश में आपसी समन्वय से फैसला लिया गया है कि कांग्रेस उत्तर प्रदेश में 17 सीटों पर चुनाव लड़ेगी और गठबंधन के द्वारा अन्य बची हुई तिरसठ सीटों पर इंडिया गठबंधन के समेत दल चुनाव लड़ेंगे। अब बात आई है यूपी में किन 17 सीटों पर कांग्रेस लड़ेगी चुनाव। लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश की जिन 17 सीटों पर कांग्रेस चुनाव लड़ेगी उनमें से रायबरेली, अमेठी, कानपुर नगर, फतेहपुर सीकरी, बांसगांव, सहारनपुर, प्रयागराज, महाराजगंज, वाराणसी, अमरोहा, झांसी, बुलंदशहर, गाजियाबाद, मथुरा, सीतापुर, बाराबंकी, देवरिया सीट शामिल है। इस खबर पर आपकी क्या कीमती प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में जवाब जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो दबा के शेयर कीजिएगा। हाँ, फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी जरूर फॉलो करिएगा। चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में।